नमस्कार सभी को। मैं सरोज नेनीवाल, सहायक आचार्य समाजशास्त्र, राजकीय महिला पीजी महाविद्यालय झुंझुनू। छात्राओं, पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि नगरीय समाजशास्त्र क्या है, उसका अर्थ क्या था और परिभाषाएँ क्या थी। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि नगरीय समाजशास्त्र की विषय सामग्री क्या है। नगरीय समाजशास्त्र की विषय सामग्री को समझने से पहले हमें ये समझना आवश्यक है कि आखिर विषय सामग्री होती क्या है। तो विषय सामग्री वे निश्चित तथ्य, अवधारणाएँ या विषय होता है जिसका अध्ययन केवल उसी विषय या शास्त्र में किया जाता है, यानी वो निश्चित अवधारणाएँ, है ना, या तथ्य जिसका अध्ययन केवल और केवल उसी विषय के अंतर्गत, केवल उसी शास्त्र के अंतर्गत किया जाता है, वह उस विषय विषय की विषय सामग्री कहलाती है। हम बात करेंगे नगरीय समाजशास्त्र की विषय वस्तु की, तो उसको हम कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। इसमें पहला बिंदु हम ले रहे हैं नगरीय परिस्थिति शास्त्र या अर्बन इकोलॉजी। नगरीय समाजशास्त्र विभिन्न प्रकार के नगरों, कस्बों और महानगर की भौगोलिक बसावट का अध्ययन करता है तथा बसावट से संबंधित विश्लेषण कर संबंधित व्यावहारिक योजना का कार्यक्रम भी प्रस्तुत करता है। यानी हम कह सकते हैं कि नगरीय समाजशास्त्र के अनुसार नगरीय समाजशास्त्र की जो विषय वस्तु है और वो सबसे महत्वपूर्ण जो विषय वस्तु है वह है नगरीय समुदायों की रचना, नगरीय समुदायों का स्वरूप, सामयिक व्यवस्था और सांस्कृतिक व्यवस्था। यानी इन ये जो नगरीय परिस्थिति शास्त्र है, ये नगरीय समाजशास्त्र की के अंतर्गत अध्ययन की जाने वाली प्रमुख विषय सामग्री है, है ना। दूसरा पॉइंट हम ले रहे हैं नगरों का अध्ययन, यानी नगरीय समाजशास्त्र में हम नगरों का अध्ययन करते हैं, है ना। तो इसमें हम बात करते हैं कि नगर क्या है। सबसे पहले तो हम ये समझने का प्रयास करते हैं, जब नगरीय समाजशास्त्र के अंतर्गत हम नगरीय समाजशास्त्र के विषय सामग्री को समझने का प्रयास करते हैं, तब हम पहली बात करते हैं कि नगर क्या है और इन नगरों की सामाजिक और सांस्कृतिक विशेषताएं क्या-क्या है। तो इन सब का अध्ययन जो है वो नगरीय समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। हम कह सकते हैं कि नगरों की नगरों की उत्पत्ति किस प्रकार हुई, उनका विकास कैसे हुआ और किन किन विशेष चरणों के अंतर्गत उन्होंने क्या क्या प्रगति की क्या क्या विकास हुआ और उनका अगर ह्रास हुआ, अगर उनका विनाश हुआ किसी कारणों से तो उन सब का विश्लेषण जो है वो नगरीय समाजशास्त्र की विषय सामग्री के अंतर्गत किया जाता है। तो इसमें यह अध्ययन हम दो प्रकार से कर सकते हैं। जो नगरीय समाजशास्त्री हैं, जब वो अध्ययन करते हैं तो वो पहली बात तो ये करते हैं, किसी नगर के संदर्भ में जब अध्ययन करते हैं तो कि एक ही नगर के विभिन्न कालों में विकास व ह्रास का विश्लेषण करता है। यानी नगरीय समाजशास्त्र क्या करता है कि एक ही नगर का, एक ही कोई भी नगर का चयन कर लिया जाता है और उस नगर का, उस शहर का विभिन्न समयों में, विभिन्न कालक्रमों में किस प्रकार से उसका विकास हुआ है या उसका ह्रास हुआ है, उसका विनाश हुआ है, उसका विश्लेषण इसकी नगरीय समाजशास्त्र की अध्ययन या विषय सामग्री के अंतर्गत आता है। दूसरी वो बात करते हैं कि विभिन्न नगरों का, हम एक से ज़्यादा नगरों का चयन करते हैं और उन नगरों का विभिन्न कालों को ध्यान में रखते हुए उनकी जनसंख्या, उनकी संस्कृति, मानव वहाँ किस तरीके से जीवन व्यतीत करता है, व्यवसाय किन किन कार्यों में वह लगा हुआ है, सामाजिक संरचना का भी तुलनात्मक अध्ययन करके सिद्धांतों का निर्माण करता है एवं ज्ञान की वृद्धि करता है। अगला बिंदु हम इसमें लेते हैं नगर नियोजन। यानी नगरीय समाजशास्त्र की विषय सामग्री के अंतर्गत हमने नगर नियोजन की उस नगर का विकास करने में किस तरीके से प्लानिंग की गई है है ना क्या क्या प्लानिंग की जानी चाहिए, उन सब का अध्ययन भी नगरीय समाजशास्त्र की विषय सामग्री के अंतर्गत आता है। तो नगरीय समाजशास्त्र विभिन्न नगरों का अध्ययन कर उनके बहुआयामी विकास के लिए व्यावहारिक योजना बनाता है। यह नगर नियोजन के लिए सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, शैक्षिक, आवास आदि क्षेत्रों का अध्ययन करके एक आदर्श नगर निर्माण की योजना तैयार करता है। अगला पॉइंट हम ले रहे हैं इसी के अंतर्गत नगरीय सामाजिक संरचना। नगरीय समाजशास्त्र की विषय सामग्री के अंतर्गत नगरीय सामाजिक संरचना का प्रमुख रूप से उल्लेख पार्क एवं ब्रगेस ने किया है। इन्होंने बताया कि नगरीय समाजशास्त्र नगर की सामाजिक संरचना, स्तरीकरण, आर्थिक एवं राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन करता है और नगरों का पूर्ण ज्ञान प्रदान करता है। यानी नगरीय सामाजिक संरचना का अध्ययन हम नगरीय समाजशास्त्र के अंतर्गत या इसके विषय सामग्री के अंतर्गत करते हैं। अगला बिंदु इसमें हम ले सकते हैं सामाजिक नियंत्रण की व्यवस्था का अध्ययन।
सामाजिक यानी समाज नगरीय समाजों में व्यक्तियों के व्यवहारों को जो नियंत्रित करने की जो विभिन्न संस्थाएँ हैं, जैसे पुलिस है, कानून है, या फिर प्रथाएँ हैं, रीति रिवाज हैं, उनका अध्ययन भी हम इसके अंतर्गत करते हैं। तो यह नगरों की कानून व्यवस्था, प्रथा, रीति रिवाजों का अध्ययन करता है तथा साथ ही नगरों की शांति एवं सुरक्षा व्यवस्था का भी अध्ययन करता है एवं नए नियंत्रण के साधनों का सुझाव भी देता है। अगला बिंदु हम इसमें लेते हैं नगरीकरण। तो नगरीकरण के कारणों, क्या कारण है नगरीकरण के एवं प्रभावों का अध्ययन करना भी इस विज्ञान की प्रमुख अध्ययन सामग्री है। अब बात करते हैं अपन नगरीकरण क्या है। तो नगरीकरण यातायात एवं संचार के साधनों में तीव्र परिवर्तन के कारण ग्रामीण जनसंख्या का तीव्र गति से नगरों की ओर प्रवास या गमन की प्रक्रिया जो है वो नगरीकरण कहलाती है। तो इस नगरीकरण का अध्ययन भी नगरीय समाजशास्त्र है जो है ना, उसके विषय सामग्री के अंतर्गत किया जाता है। अगला बिंदु हम इसमें लेते हैं नगरों की समस्याओं का अध्ययन। नगरीय समाजशास्त्र की विषय सामग्री के अंतर्गत पार्क एवं बर्गेस ने प्रमुख रूप से नगरों की समस्याओं का अध्ययन समा इस नगरीय समाजशास्त्र की अध्ययन सामग्री के अंतर्गत रखा है। यानी प्रमुख रूप से पार्क और बर्गेस कहते हैं कि नगरीय समाजशास्त्र के अंतर्गत नगरों की समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। तो अनेक सामाजिक समस्याएँ नगरीय समाज का विघटन करती है, है ना। तो नगरीय समाजशास्त्र की अध्ययन सामग्री जो है वो नगरों के विघटनात्मक कारक हैं। तो नगरीय जो नगरीय समाज है, जो मानव समुदाय वहाँ निवास करता है, वहाँ पर उनकी क्या-क्या समस्याएँ हैं शहरों के संदर्भ में। जैसे अपन बात कर सकते हैं भिक्षावृत्ति, वेश्यावृत्ति, अपराध, बाल अपराध, आवास विहीनता, विवाह विच्छेद, स्वास्थ्य समस्याएँ आदि। तो इन सब का अध्ययन नगरीय समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। अगली इसमें बात कर सकते हैं हम लास्ट पॉइंट, भौगोलिक कारक। यानी भौगोलिक कारकों को भी हम नगरीय समाजशास्त्र की अध्ययन सामग्री के अंतर्गत सम्मिलित करते हैं। तो भौगोलिक कारकों का प्रभाव नगरों के विकास पर सीधा पड़ता है और ये कारक समाज और संस्कृति में प्रमुख निर्णायक हैं। तो इन भौगोलिक कारकों का अध्ययन भी नगरीय समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। निष्कर्षतः कह सकते हैं कि नगरीय समाजशास्त्र की विषय सामग्री नगरों की उत्पत्ति और विकास, नगर नियोजन, नगर निवासियों के सामाजिक संबंध, नगरीय सामाजिक संरचना, नगरीय सामाजिक स्तरीकरण, नगरीय भौगोलिक परिस्थिति, नगरीय सामाजिक नियंत्रण के साधन आदि हैं। धन्यवाद।